दोस्तों अब बात करेंगे एक ऐसे स्टॉक के बारे में, देखिएगा जो अपने 52 वीक के हाई के पास पहुंचने वाला है और अपने 52 वीक के लो से वो आपको 200% के रिटर्न बना के दे चुका है। कीमत वो रखता है तीस रुपए के आसपास। दो दिन में एक बड़ा इवेंट है जिसके बेसिस पे स्टॉक पे मोमेंटम आ सकता है। बहुत सारे लोगों के पास ये स्टॉक होगा भी, तो उनको भी याद रखना है कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं कि स्टॉक को सेल नहीं करना है आपको, स्टॉक को होल्ड करिए। एक समय पे आपको पता है आर वी एन एल एक स्टॉक था, कई सारे वीडियो आते थे इस चैनल पे और मैं आपसे कहता रहता था ये तैंतीस रुपए का स्टॉक है, ये तीस रुपए का स्टॉक है, ये पैंतीस रुपए का स्टॉक है, लेकिन ये आपको जब भी रिटर्न देगा तो अचानक से देगा, कभी आपको बता के रिटर्न देगा ही नहीं है। आज वो ट्रिपल डिजिट में है। I R F C के ना जाने कितने वीडियो पड़े होंगे, मैंने आपको बताया था इक्कीस रुपए के भाव पे, बाईस रुपए के भाव पे कि वो बुक वैल्यू पे तो अपनी आएगा, इतनी अच्छी कंपनी है। तो उसके बाद भी मोमेंटम देखने को मिला। तो ऐसे ही कभी कभार क्या होता है ना, कुछ स्टॉक बस वेट मांगते हैं आपसे, आपका पेशेंस मांगते हैं। हो सकता है वो दो साल तक एक रुपया बना के ना दें आपको, बट दो साल बाद अचानक से दस दिन में आपका पैसा डबल कर दें। तो कुछ ऐसे ही स्टॉक के बारे में मैं देखिएगा यहाँ पे आज बात करने जा रहा हूँ। स्टॉक देखिएगा दस रुपए से पहुंच चुका है तीस रुपए पे, जैसा कि आप देख सकते हैं, और 52 वीक का हाई है अड़तीस रुपए के आसपास। स्टॉक देखिएगा सबसे अच्छी बात क्या होती है, स्टॉक ने कितनी स्ट्रेंथ गेन की है, स्टॉक ने कितनी स्ट्रेंथ गेन की है पिछले कुछ क्वार्टर्स में या फिर कुछ सालों में। तो आप देख सकते हैं फेयर वैल्यूएशन है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। साथ ही साथ अगर आप देखेंगे तो जो ग्रोथ रेट आया है वो पांच सालों में ट्वेंटी परसेंट का आ चुका है। ये बड़ी बात है क्योंकि ये जिस सेक्टर से बिलोंग करता है वहां पे एक टाइम पर देखिएगा उम्मीद प्रॉफिट तक की भी नहीं की जाती थी। यानी कि जिस सेक्टर से बिलोंग करता है, ये पीएसयू सेक्टर से बिलोंग करता है, तो वहां पे उम्मीद ही कम होती है कि लाइक ये प्रॉफिटेबल भी होंगे, लेकिन ऐसी सिचुएशन में इन्होंने ये जो चेंज लाया है ये बड़ी बात है। और वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट भी देखिएगा काफ़ी हद तक ठीक हुई है। इसके अलावा देखिएगा कोई एज सच बड़ी कोई प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी, आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरी तरीके से। और आगे अगर आप बात करेंगे जो यहाँ पे क्वार्टर है, यानी कि स्थिति कितनी सुधरी है, ये मायने रखता है। तो स्थिति में आप देखेंगे कि जब सबने परफॉर्म किया तो इन्होंने और अच्छा परफॉर्म किया, यानी कि जब सबने परफॉर्म किया तो इन्होंने और अच्छा परफॉर्म किया, और और अच्छा परफॉर्म किया तो मार्केट ने इनको और अच्छी वैल्यू दी, और अच्छी वैल्यू दी तो आप भी जानते हो कि परफॉर्मेंस के बेसिस पे ही सब कुछ होता है। जब तक आप परफॉर्म करते रहते हो तब तक आपको लोग पूछते हैं, और जब आप एक परफॉर्मेंस को बंद कर देते हो तो आपको कोई नहीं पूछता है। तो अगर आप देखेंगे पिछले चार साल से स्थिति देखिएगा काफ़ी बेटर हुई है, क्योंकि दो साल पहले ये यहाँ पे पहुंच गए थे। यानी कि मैंने कहा ना, प्रॉफिट की उम्मीद नहीं की जाती थी, प्रॉफिट की उम्मीद नहीं की जाती थी। फिर क्या हुआ, प्रॉफिटेबल हुए, और फिर लास्ट ईयर यानी कि जो 2022 था फाइनेंशियल ईयर 22-23, उसमें काफ़ी बेटरमेंट इन्होंने दिखाया और उसी का मार्केट ने इनको वैल्यू दी कि दस रुपए की वैल्यू को उन्होंने तीस रुपए और अड़तीस रुपए कर दिया। फिर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे प्रमोटर क्या है, सरकार है, और देखिएगा ये 95% स्टेक होल्ड करती है। ये एक पीएसयू बैंक है। मैंने आपको बताया कि ये एक सेक्टर है जिससे प्रॉफिट की उम्मीद नहीं की जाती थी, लेकिन ये सेक्टर जो है वो पीएसयू बैंक था जब वहां पे उम्मीद नहीं की जाती थी। बजट के दौरान निर्मला सीतारमण जी ने कहा कि पिछले एक साल में स्थिति बहुत बेहतर हुई है और हमने सारे बैंकों की, सारे देखिएगा सरकारी बैंकों की बैलेंस शीट इंप्रूव करी है। और आप देखेंगे आप मोस्ट ऑफ द सरकारी बैंक प्रॉफिटेबल हैं और वो रिटर्न बना के दे रहे हैं, और वो रिटर्न बना के देंगे भी, क्योंकि गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिवनेस जनरेट करना चाहती है आईडीबीआई की सेलिंग करके, ताकि आप अगर हमें पैसा बना के नहीं दोगे तो हम फिर आपको प्राइवेट हाथों में दे देंगे। तो इसी में देखिएगा नाम है यूको बैंक, और यूको बैंक बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। रिजल्ट दो मई यानी कल आएंगे, और आपको पता है कि दो मई के बाद देखिएगा कल के बाद ये स्टॉक थोड़ा सा और परफॉर्म कर सकता है और अपना देखिएगा जो लो है, यानी कि अपना जो लो है वहां से पाँच, सॉरी अपना मतलब जो रेजिस्टेंस है उससे पाँच परसेंट के रिटर्न बना के दे सकता है, ये देखिएगा। लेकिन मेरा कहना यही होगा कि ऐसे स्टॉक को वॉच लिस्ट में रखिए। जब भी बैंक निफ्टी में गिरावट आती है इन्हीं स्टॉक्स को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करिए। ये कहाँ तक जा सकते हैं ये आप भी नहीं बता सकते हो, क्योंकि इनके वैल्यूएशन की कोई सीमा नहीं है, क्योंकि ये अब जस्ट परफॉर्म करना शुरू हुए हैं, ये अपनी बैलेंस शीट को इंप्रूव कर रहे हैं। अब आगे कितना इंप्रूव कर ले जाते हैं ये तो अभी कोई भी नहीं कह सकता। तो फोकस करिएगा इस पर्टिकुलर स्टॉक पे। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Thank you so much.